दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दुश्मनों में फिर से दिखेगा विंग कमांडर अभिनंदन का खौफ, राजस्थान के एयरबेस पर किया ज्वाइन। जी हाँ दोस्तों, भारत के सपूत विंग कमांडर अभिनंदन एक बार फिर दुश्मन के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में उतर चुके हैं। राजस्थान के सूतरगढ़ एयरबेस में रविवार को विंग कमांडर अभिनंदन का कार्यभार संभाल लिया है। अब जल्द ही वे अपने फ्लाइट प्लेन में उड़ाते दिखेंगे। अभिनंदन ने पाकिस्तान से लौटने के बाद सारी प्रक्रिया को पूरा करते हुए करीबन दो माह बाद फिर से अपने एयरबेस पर पहुंचे हैं। एयरबेस पर पहुंचने के बाद वायुसेना ने अधिकारियों ने विंग कमांडर अभिनंदन का भव्य स्वागत किया, साथ ही अपने दोस्त को देख करके उन्हें बहुत बड़ी खुशी हुई। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी के रडार वाले बयान पर लालू ने भी ली चुटकी, ट्वीट करके लिखा है हट बुड़बक। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव की चुनावी जंग के बीच नेताओं के ऐसे बयान सामने आ रहे हैं जो चर्चा का विषय बन ही जाता है। ऐसे में एक बयान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है जो सोशल मीडिया पर ट्रोल के साथ साथ राजनीतिक दलों के निशाने पर भी है। राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने भी प्रधानमंत्री मोदी के रडार वाले बयान पर तंज कसा है। लालू ने लिखा है कि हट बुड़बक, तेरा ध्यान किधर है, रडार इधर है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में एक टीवी चैनल में इंटरव्यू में कहा है जिसमें उन्होंने बालाकोट एयर स्ट्राइक पर बयान दिया था। आपको बता दें कि इस इंटरव्यू में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि एयर स्ट्राइक के दिन मौसम ठीक नहीं था। उस दिन विशेषज्ञों का मानना था कि एयर स्ट्राइक दूसरे दिन की जाए, लेकिन मैंने उनके सलाह दी कि वास्तव में बादल हमारी मदद करेगा और लड़ाकू विमान हमारे रडार में नहीं आएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भाजपा आरएसएस कार्यकर्ता केंद्रीय बलों की वर्दी में पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर रहे हैं, ममता बनर्जी का कहना। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भाजपा सरकार पर मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए केंद्रीय बलों का प्रवेश करने का आरोप लगाते हुए कहा है, उन्हें आशंका है कि भाजपा और आरएसएस के कार्यकर्ता चुनाव कराने के लिए वर्दी में केंद्रीय बलों की पहचान छुपा करके राज्य में प्रवेश कर रहे हैं। ममता बनर्जी ने यहां दक्षिण परगना जिले में बसंती इलाके में एक रैली में कहा कि मैं केंद्रीय बलों का अपमान नहीं कर रही हूं, लेकिन उन्हें मतदाताओं को प्रभावित करने का निर्देश दिया है। पश्चिम बंगाल में केंद्रीय बलों की नियुक्ति करने का नाम पर भाजपा जबरन आरएसएस और भाजपा कार्यकर्ताओं को यहां भेज रही है। उन्होंने कहा है कि मुझे शक है कि आरएसएस कार्यकर्ताओं को केंद्रीय बलों की वर्दी में पश्चिम बंगाल में भेजा जा रहा है। साथ ही बनर्जी ने कहा है कि घाटल निर्वाचन क्षेत्र में भाजपा प्रत्याशी भारती घोष की सुरक्षा का प्रभार संभाल रहे केंद्रीय बलों के अधिकारियों की गोलीबारी में तृणमूल कांग्रेस का एक कार्यकर्ता घायल हो गया है। उन्होंने कहा है कि आज केंद्रीय बलों ने एक केंद्र में गोली चलाई है। मैंने सुना है कि अल्पसंख्यक समुदाय में आने वाले मेरा भाई एक घायल हो गया है। बनर्जी ने यह भी आरोप लगाया कि केंद्रीय बलों के कर्मी कतार में खड़े मतदाताओं के भगवा पार्टी के पक्ष में वोट डालने को कह रहे हैं। बनर्जी ने कहा है कि वह ऐसा क्यों कर सकते हैं? मतदाताओं को भाजपा के लिए वोट डालने के लिए कहना क्या केंद्रीय बलों का काम है? कुछ एक सेवानिवृत्त अधिकारियों को मोदी सरकार की तरफ से यहां मतदान कराने के लिए प्रयोग में लाया जा रहा है। उन्होंने जो समझ रहा है वे कह रही हैं। उन्होंने कहा है कि आपको यह कहते हुए शर्म आनी चाहिए, आप यहाँ अपना कर्तव्य निभाने के लिए आज आप मोदी की तरफ से काम कर रहे हैं, कल को किसी और की तरफ से काम करेंगे, तब आप क्या करेंगे? पश्चिम बंगाल में लोकसभा की आठ सीटों पर छह चरण के तहत हो रहे चुनाव के लिए केंद्रीय बलों की करीबन 770 कंपनियों को स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए तैनात किया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बालाकोट एयर स्ट्राइक पर बादल संबंधी मोदी की टिप्पणी शर्मसार करने वाली महबूबा मुफ्ती। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने बालाकोट एयर स्ट्राइक के दौरान बादल संबंधी टिप्पणी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आलोचना की है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि भारतीय वायुसेना के विमानों को बादल छाए रहने के कारण बालाकोट एयर स्ट्राइक के दौरान पाकिस्तानी रडार से बचने में मदद मिली थी। महबूबा ने पूछा है कि क्या प्रधानमंत्री को भारतीय वायुसेना की सलाह की उपेक्षा कर खराब मौसम में ऑपरेशन चलाने के लिए कहने का अधिकार है? जी हां दोस्तों, महबूबा मुफ्ती ने ट्वीट करके पूछा है कि रहस्य नहीं है कि बालाकोट एयर स्ट्राइक नियत लक्ष्य को निशाना साधने में नाकाम रही है। क्या इस कारण कि भारतीय प्रधानमंत्री ने वायुसेना की सलाह की उपेक्षा की और खराब मौसम में स्ट्राइक करने की अनुमति दी? उन्होंने बादल छाए रहने से जुड़ा तर्क शर्मनाक है। मुझे फिर से याद आता है कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को उन्होंने पप्पू क्यों कहा। जी हां दोस्तों, महबूबा ने कहा है कि बालाकोट एयर स्ट्राइक की सच्चाई पर सवाल उठाने के लिए मुझ पर जमकर निशाना साधा, लेकिन बादल संबंधी भारी भूल कर पाकिस्तानी मीडिया और पत्रकारों द्वारा टोल को देखकर के बहुत शर्मनाक करने वाली बात है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने भी मोदी की टिप्पणी के उस पर हमला किया। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि पाकिस्तानी रडार बादलों को भेद नहीं सकते हैं। यह सामरिक जानकारी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो भविष्य में हवाई हमलों की योजना बनाते समय महत्वपूर्ण होगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है अलवर कांड। पीएम ने मायावती से राजस्थान सरकार से समर्थन वापस लेने को कहा। मायावती ने ऊना कांड की याद दिला करके मांगा इस्तीफा। जी हां दोस्तों, बसपा अध्यक्ष मायावती ने अलवर सामूहिक बलात्कार कांड मामले को लेकर के राजस्थान की कांग्रेस सरकार से समर्थन वापस लेने की चुनौती देने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर पलटवार करते हुए कहा है कि मोदी इस घिनौने कांड की आड़ में घृणित राजनीति ना करें। मायावती ने कहा है कि एक बयान में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा राजस्थान के अलवर में एक दलित महिला से हुए सामूहिक बलात्कार कांड में फलस्वरूप वहां की कांग्रेस सरकार ने समर्थन वापस लेने की मांग करने पर प्राथमिकता देते हुए कहा है कि मोदी इस घृणित कांड की आड़ में घृणित राजनीति ना। उन्होंने कहा है कि इस बारे में बसपा उचित और सख्त कानून कार्रवाई नहीं होने पर सही राजनीतिक फैसला जरूर लेगी, लेकिन मोदी गुजरात में ऊना दलित कांड, रोहित वेमुला कांड और गुजरात और अन्य बीजेपी शामिल राज्यों में नए दिन हो रहे हैं।
दलित अत्याचार और नैतिक ज़िम्मेदारी लेकर के उस पद से इस्तीफा क्यों नहीं देते? मायावती ने कहा है कि अलवर की घटना के साथ साथ अन्य घटना के साथ संबंधित सख्त कानून कार्रवाई करना भी मोदी सरकार की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। बसपा प्रमुख ने कहा है कि सिर्फ़ राजस्थान ही नहीं, बल्कि मध्य प्रदेश आदि राज्यों में कांग्रेस पार्टी से कैसे निपटना और यह बसपा को मालूम है और समय आने पर भी इसको पता चल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने कुशीनगर में रविवार को इससे पहले अपनी एक चुनावी रैली में कहा था कि मायावती अलवर कांड पर घड़ियाल आँसू बहाना बंद करे। अगर इस घटना की तकलीफ़ है उनसे तो वह राजस्थान की केंद्र सरकार के समर्थन वापस क्यों नहीं ले लेती है? जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, आतंकवाद पर पाकिस्तान की बड़ी कार्रवाई, ग्यारह संगठनों को किया बैन। जी हाँ दोस्तों, पुलवामा आतंकी हमले के बाद से भारत समेत कई देशों ने जिस तरीके से आतंकवाद पर कार्रवाई को लेकर के पाकिस्तान पर दबाव बनाया, उसके बाद से इमरान खान सरकार हरकत में आ गई। पाकिस्तान सरकार ने आतंकवाद पर बड़ी कार्रवाई करते हुए ग्यारह संगठनों पर बैन लगा दिया है। ये सभी संगठन प्रतिबंधित संगठन जमात उल दावा, फलाह ए इंसानियत फाउंडेशन और जैश ए मोहम्मद से जुड़ा है। एक अधिकारी ने बयान दिया है कि प्रधानमंत्री इमरान खान और गृह मंत्री एजाज शाह की बैठक में इस संगठन पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय किया गया है। पुलवामा में 14 फरवरी के हमले के बाद इमरान खान ने कहा था कि पाकिस्तान आतंकवाद से शामिल या अन्य देशों में किसी भी प्रकार से आतंकी गतिविधियों के लिए पाकिस्तानी सरजमी पर इस्तेमाल करने वाले किसी भी संगठन को बख्शेगा नहीं। जी हाँ दोस्तों, जैश ए मोहम्मद के इस हमले से सीआरपीएफ के 40 जवान शहीद हो गए थे। पाकिस्तान के गृह मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी ने अपनी वेबसाइट पर घोषित की थी कि जेयूडी के साथ संबंध रखने को लेकर के सात संगठनों पर प्रतिबंध लगाया गया है। सरकार ने जेयूडी के मार्च में प्रतिबंध लगा दिया था। बयान के अनुसार जिस संगठनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, वे अल अनफा ट्रस्ट, इदारा खिदमत ए खफ, अल दावत उल इसराद, mosques and farewell trust, Al Madin foundation, Maaz bin Jaleem education trust और अल हमद ट्रस्ट है। ये सभी लाहौर में है। पाकिस्तान के गृह मंत्रालय ने आतंकवाद पर सफाया करते हुए राष्ट्रीय कार्य योजना के क्रियान्वयन के गति लाने में सरकार के निर्देश के तहत यह कार्रवाई की है। एनसीटीसी के अनुसार इस सात संगठनों के अलावा लाहौर में भी अल फजल फाउंडेशन ट्रस्ट और अल इजाद फाउंडेशन के एफआईएफ के साथ संबंध रखने को लेकर के प्रतिबंध कर दिया गया है। जेयूडी के तरफ से एफआईएफ पर भी मार्च में प्रतिबंध लगाई गई थी। एनसीपीटी के अनुसार बहावलपुर में अल रहमत ट्रस्ट ऑर्गेनाइजेशन और कराची के अल फुलकान ट्रस्ट पर भी जेईएम के संबंध को लेकर के प्रतिबंध लगाई गई है।
जेईएम पर जनवरी 2002 में प्रतिबंध लगाई जा चुकी थी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है केरल से। सीएम विजयन ने कहा, राज्य सरकार के साथ सेना ने काम नहीं किया होता तो आज आपदा और भी भयावह होती। जी हाँ दोस्तों, केरल सरकार ने बाढ़ प्रभावित राज्य में राहत और बचाव अभियान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले विभिन्न केंद्रीय बलों के सम्मान में आज एक औपचारिक विदाई समारोह का आयोजन किया गया, जहां वायुसेना स्टेशन में आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने कहा है कि बाढ़ में फंसे लोगों को बचाने के लिए उन्होंने उनके द्वारा एक साहसिक कदम उठाने में हमने प्रत्यक्ष तौर पर देखा है। विजय ने विपरीत परिस्थितियों में लोगों की मदद करने के लिए सेना और अर्धसैनिक बलों को सराहना करते हुए कहा है कि हम केवल यह कह सकते हैं कि आपकी सेवा हमेशा याद रखी जाएगी। उन्होंने कहा है कि यदि सरकार द्वारा बलों के काम नहीं किया होता तो आपदा और भी भयावह होती। इसी बीच राज्य में बाढ़ के तबाह स्कूलों को फिर से ठीक करने के लिए युद्ध स्तर पर कार्य जारी है, जिसमें शिक्षक और छात्र भी हाथ बटा रहे हैं। शिक्षकों ने कहा है कि कुछ स्कूलों की हालत ऐसी हो गई है, है कि वे कब्रगाह की तरह नजर आ रहे हैं।